नमस्कार साथियों, मैं जितेंद्र बागड़ी एक बार पुनः आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस श्रृंखला में अब तक हमने जो है 40 क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए थे। उसी कड़ी में हम आज आगे के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। क्वेश्चन संख्या 41 से आज हम स्टार्ट करने वाले हैं और ये जितने भी क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं ये जलवायु विज्ञान यानी कि क्लाइमो क्लाइमोलॉजी से क्या है संबंधित है। तो आज का पहला प्रश्न आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन संख्या 41 है, सूर्य ताप का वायुमंडल में प्रत्यक्ष अवशोषण सर्वाधिक मात्रा में किसके द्वारा होता है? हम ये पढ़ते हैं कि वायुमंडल में प्रत्यक्ष रूप से अवशोषण जो होता है वो सूर्य की, अगर हम ये मान लेते हैं कि सूर्य का जो 100% होता है, हालांकि हम इसको यूनिट में मानते हैं, सूर्य की ऊर्जा जो है वो कितनी आती है, वो 100 यूनिट आती है। उस 100 यूनिट में से कितना जो है वो डिवाइड होता है और कितना किस मात्रा में अवशोषण होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पृथ्वी का जो एल्बिडो है और एक होता है पृथ्वी का सीधा डायरेक्ट वायुमंडल में, ठीक है। तो एल्बिडो जो होता है वो कितना होता है, 35% होता है। कितना होता है, 35% या 35 यूनिट कह सकते हैं। इसके अलावा यहां पर हम बात करें बच गया कितना, 65 यूनिट यहां पर बच जाता है। इन 35 यूनिट में से कौन सा कितना यूनिट यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे लगभग 6 यूनिट जो होता है वो किसके द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, बादलों के ऊपर यानी कि धूल कणों के द्वारा, ठीक है। उसके बाद में लगभग 27 यूनिट जो है वो किसके द्वारा किया जाता है, 27 यूनिट आपके किया जाता है मेघ या प्रॉपर रूप से बादलों के द्वारा। और लगभग 2 यूनिट जो है आपके वो किसके द्वारा होता है, वो हिम टोपियों के द्वारा होता है, जो बर्फीला प्रदेश या हिम आच्छादित क्षेत्र होता है उसके द्वारा होता है। तो 27 और 6 33 और ये हो गया 35 यूनिट, तो ये हो गया है। अब इसके बाद में आता कितना है फिर पृथ्वी पर, ये तो सीधा परावर्तित हो जाता है, ये वाला जो है ये किस कितना हो जाता है, ये इतना तो वापस रिटर्न हो जाता है बिना पृथ्वी पर आए ही, ये तो क्या हो जाता है, रिटर्न हो जाता है। दूसरा इसके साथ में जो 35 यूनिट है, 35 में से 35 में से 14 जो यूनिट है इसका अवशोषण हो जाता है वायुमंडल के द्वारा, ठीक है। और बच गया कितना यहाँ पे, यहाँ पे बच गया आपके देखिएगा 14, 65 में से 14 गए तो 51%। ये सीधा किसको प्राप्त होता है, 51% जो होता है वो किसको प्राप्त होता है, सीधा पृथ्वी को प्राप्त होता है। और 51% में भी देखिएगा यहाँ पे 51% में भी बाकी का जो है 34% या 35% जो होता है चौंतीस परसेंट जो होता है वो कहाँ चला जाता है? वो चला जाता है संचलन या संवहन में, या संवहन में। और बाकी का जो ये बच जाता है सत्रह परसेंट जो बच जाता है, ये सीधा अंतरिक्ष में क्या हो जाता है? परावर्तित हो जाता है। ये सीधा अंतरिक्ष में क्या हो जाता है? परावर्तित हो जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे देखेंगे सबसे ज्यादा अवशोषण अगर कोई कर रहा है या परावर्तित जो कर रहा है वो यहाँ पे हम बादल कह सकते हैं। बादलों के द्वारा सबसे ज्यादा क्या होता है? परावर्तन होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? स हो जाएगा। ध्यान रखना सबसे ज्यादा यहाँ पे अवशोषण किसके द्वारा हो रहा है, सबसे ज्यादा परावर्तन जो है वो किसके द्वारा होता है? मेघों के द्वारा। इसमें गैस और जलवाष्प की भी बात करेंगे तो ये भी इसमें क्या होता है, फैक्ट तो डालता है, लेकिन यहाँ परसेंटेज में पूछ रहा है तो किसका डाल रहा है? बादलों का रहेगा, लगभग सत्ताईस प्रतिशत रहने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन संख्या 42 है, ठोस स्थलीय धरातल के उष्मा संचार का एकमात्र साधन निम्न में से कौन सा है? चालन, अभिवहन और संवहन और विकिरण। ठोस स्थल धरातल के उष्मा संचार का एकमात्र साधन निम्न में से कौन सा होता है? अब देखिएगा, ठोस अगर कोई है वस्तु, उसके संचालन में सबसे ज्यादा जो परिवर्तन होता है वो किसके द्वारा होता है? वो चालन के द्वारा होता है, जिसे हम संचालन भी कहते हैं। और सूर्य के द्वारा जो विकिरण होता है ये वायुमंडल को गर्म और ठंडा सबसे ज्यादा विकिरण करता है। और किसी ठोस वस्तु में मान लीजिएगा एक तरफ यहाँ पे कोई ठोस वस्तु रखी हुई है, यहां से चालन होगा और ये वाली वस्तु यहाँ पे रखी हुई है, कोई एक्स नाम की वस्तु है, ये इससे क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है, तो इसे हम संचालन के नाम से जानते हैं। इसे हम किसके नाम से जानते हैं? इसे हम संचालन के नाम से जानते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन संख्या 43 है, सामान्य ताप ह्रास दर नॉर्मल लैप्स रेट प्रति किलोमीटर कितनी होती है? देखिएगा 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड, 5.6 डिग्री सेंटीग्रेड, 7.5 डिग्री सेंटीग्रेड और 8.6 सेंटीग्रेड। तो हम यहाँ पे बात करते हैं मूल रूप से नॉर्मल लैप्स रेट। हम पृथ्वी के धरातल से अगर ऊपर की ओर चलते हैं तो यहाँ पे टेम्परेचर में क्या आती है, कमी आती है। अब वो कमी जो आती है वो कितने किलोमीटर पर होती है, तो यहां पर लगभग एक किलोमीटर की ऊंचाई पर 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान जो है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और ये सर्वाधिक जो है ये स्थिति कहां पर देखी जाती है, क्षोभ मंडल में देखी जाती है। तो ये क्षोभ मंडल तक ठीक है, परंतु जैसे हम इससे ऊपर निकल जाते हैं, जैसे हम बात करें समताप मंडल की बात करें या हम आयन मंडल की बात करें या आयन मंडल की हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर स्थिति ऐसी नहीं होती है, यहाँ पर स्थितियां थोड़ी सी क्या हो जाती हैं, परिवर्तित हो जाती हैं। परंतु यहाँ नॉर्मल लैप्स रेट की यहाँ पे बात करेंगे तो कितना रहता है, लगभग 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, अगला है 44, निम्न में से वायुमंडल की किस परत को संवहन कटिबंध या कन्वेंशन जोन के रूप में जाना जाता है? हम एक मंडल को परिवर्तन मंडल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एक मंडल को हम परिवर्तन मंडल भी कहते हैं और ये परिवर्तन मंडल को ही हम संवहन मंडल के रूप में जानते हैं। आयन मंडल को नहीं कहा जाता है, बहिर्मंडल को नहीं कहा जाता है, समताप मंडल को नहीं कहा जाता, जबकि क्षोभ जो मंडल होता है उसको हम संवहन मंडल कहते हैं, क्योंकि सभी प्रकार की जो मौसमी गतिविधियां हैं जैसे बादल का बनना, बिजली का चमकना, वर्षा का होना, संघनन, ओस, उष्मा, ये जितने भी प्रकार की गतिविधियां हैं वो कहां पर घटित होती हैं, ये सभी के सभी आपके कहां पर होती हैं, क्षोभ मंडल में। क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई 13 से 14 किलोमीटर है, परंतु ध्रुवों और भूमध्य रेखा पर इसकी ऊंचाई जो कम हो जाती है। भूमध्य रेखा पर इसकी ऊंचाई 18 किलोमीटर के आसपास होती है, जबकि ध्रुवों पर ये कितनी होती है, लगभग 8 किलोमीटर के आसपास होती है। क्वेश्चन संख्या 45 है, क्वेश्चन संख्या 45 है, ताप परिसर नगण्य रहता है अयन वृत्त के निकट, विषुवत रेखा के निकट, शीतोष्ण कटिबंध के निकट और ध्रुवों के निकट। ताप परिसर जो होता है वो नगण्य होता है। ताप परिसर का मतलब ये होगा कि जहां पर ताप में परिवर्तन जो है बिल्कुल न के बराबर देखने को मिलता हो, तो कहां पर होता है ये? अयन के निकट, विषुवत रेखा के निकट, शीतोष्ण कटिबंध के निकट और ध्रुवों के निकट। तो यहाँ पे ध्रुवों के निकट जो होता है ताप परिसर, सॉरी भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा के निकट जो होता है ये होता है। तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ब हो जाएगा। अगला है 46, शुष्क रुदोष्म ताप हास दर प्रति किलोमीटर पर कितनी होती है? एक होता है शुष्क और एक होता है आर्द्र। तो यहां पर क्या पूछा है आपसे, शुष्क पूछा है। 10 degree centigrade, 8 degree centigrade, 6 degree centigrade और एक होता है 4 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर आपसे शुष्क पूछता है तो इसका राइट आंसर क्या होगा, 10 डिग्री सेंटीग्रेड शुष्क रुदोष्म ताप हास दर प्रति किलोमीटर होती है। और वैसे अभी हमने जस्ट पढ़ा था कि प्रति किलोमीटर कितनी होती है, 6.5, एक किलोमीटर पर 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो यहां पर कितना है, शुष्क रुदोष्म ताप हास दर कितना है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड है। अगला है 47, वायुमंडल में ऊंचाई की ओर जाते हुए सामान्यतः वायु का ताप घटता है, किंतु विशेष परिस्थितियों में तापमान घटने के बजाय बढ़ता है। ऐसी स्थिति को रुदोष्म परिवर्तन कहते हैं, रुदोष्म शीतायन कहते हैं, तापीय उत्क्रमण कहते हैं और ए और ब दोनों के रूप में जाना जाता है। वायुमंडल में ऊंचाई की ओर जाने पर वायु का ताप घटता है, किंतु विशेष परिस्थितियों में तापमान घटने के बजाय बढ़ता है, जिसे हम इसको क्या कहते हैं, व्युत्क्रमणता कहते हैं। तो ये रुदोष्म परिवर्तन भी होता है और एक रुदोष्म शीतायन परिवर्तन भी होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप किस रूप में इसको जानते हो, तो ऊंचाई पर जाने पर तापमान बढ़ता है, तो यहाँ पे देखिएगा ये भी स्थिति बनती है और ये भी स्थिति बनती है, लेकिन हम इस परिस्थिति को क्या कहते हैं, इस परिस्थिति को हम क्या कहते हैं, तापीय व्युत्क्रमणता कहते हैं। ध्यान रखना ये दोनों स्थितियां बनती तो हैं, लेकिन यहां पर इस स्थिति को हम क्या कहते हैं, तापीय व्युत्क्रमण के नाम से हम इसको जानेंगे। ठीक है, क्वेश्चन संख्या 48 है, सौर स्थिरांक सोलर कांस्टेंट जो है वो कितना है, 1.98 कैलोरी प्रति वर्ग सेंटीमीटर, 1.96 कैलोरी प्रति वर्ग सेंटीमीटर, 1.94 कैलोरी प्रति वर्ग सेंटीमीटर और 1.92 यानी कि कैलोरी प्रति सेंटीमीटर। तो यहां पर सौर स्थिरांक यानी कि जो ऊर्जा का कंसेंट है वो कितना रहता है, तो ये रहेगा प्रति वर्ग सेंटीमीटर में 1.94 कैलोरी। ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार सीधा सीधा पूछ लेता है कि सौर स्थिरांक जो है उसका कैलोरी कितने में मापा जाता है, तो ये होगा 1.94 कैलोरी प्रति वर्ग सेंटीमीटर। अगला है 49, 20 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य सबसे अधिक कहां मिलेगा? 20 मार्च और 23 सितंबर की अगर बात करें, सूर्य ताप जो है सबसे अधिक कहां मिलेगा? कर्क रेखा पर, विषुवत रेखा पर, मकर रेखा पर और ध्रुवों पर। ध्यान रखना, जब सूर्य की हम यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे जो भूमध्य रेखा है उसके दोनों ओर एक साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में तो कौन सी रेखा है, कर्क रेखा है, और एक साढ़े तेईस डिग्री साउथ में मकर रेखा है। ओके, ये जीरो डिग्री जिसे हम भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा के नाम से जानते हैं। तो सूर्य का जो होता है चालन, यहाँ पे हम सूर्य का इधर देख ले, इधर बना लेते हैं। सूर्य की एक तो लास्ट स्टॉपेज यहां पर होती है और एक यहां पर होती है। तो सूर्य साल भर जो होता है कर्क और मकर रेखा के बीच में होता है, परंतु जो ये वाला बिंदु है, ये वाला जो भाग है, इस भाग में सूर्य सीधा चमकता है इन दो तारीखों को। ये दो तारीखें कौन कौन सी हैं? एक तो हम कहते हैं लगभग 21 मार्च और एक होती है हमारी 23 सितंबर। इन दोनों तारीखों को एक बसंत के नाम से इसको जाना जाता है, जिसे हम बसंत विषुव के नाम से जानते हैं, और एक को हम शरद विषुव के नाम से जानते हैं। विषुव का मतलब होता है जिस दिन सूर्य भूमध्य रेखा पर सीधा चमकता है तो उसको हम विषुव कहते हैं। तो एक बसंत विषुव होता है जो मार्च में होता है, और एक शरद विषुव होता है जो कब होता है, सितंबर में होता है। जबकि एक कर्क संक्रांति होती है और एक होती है मकर संक्रांति। ये कब होती है? ये 22 दिसंबर को होती है और ये कब होती है? 21 जून को होती है। कर्क संक्रांति 21 जून को होती है और मकर संक्रांति जो होती है वो कब होती है? 22 दिसंबर को होती है। अगला है, सूर्य तप की सबसे ज्यादा मात्रा प्राप्त होती है भूमध्य रेखा पर, उष्ण कटिबंधों में, उपोष्ण कटिबंधों में और मध्य अक्षांशों में। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। अधिकतर इस प्रश्न का उत्तर जल्दबाजी में जो विद्यार्थी होते हैं बिना कॉमन सेंस के प्रयोग करेंगे तो इसका उत्तर ये देंगे, जबकि ऐसा नहीं है। उष्ण कटिबंध और उपोष्ण कटिबंध भी ऑप्शन में और मध्य अक्षांश भी इसमें, मतलब इसमें सारे प्रश्न जो है वो लगभग लगभग पॉजिटिव वे में आंसर मिलने वाला है। लेकिन इसको हम अयनवर्त बोलते हैं। सबसे ज्यादा जो है वो सूर्य तप जो प्राप्त होता है या सबसे ज्यादा दुनिया में जो मरुस्थल है वो भूमध्य रेखा पर नहीं है, तो इसलिए ये तो गलत हो जाएगा। ये उष्ण कटिबंध तो हम ये कह सकते हैं कि एक पर्टिकुलर जगह है वहां हो सकता है, लेकिन उपोष्ण कटिबंध जो होता है ये वाला जो क्षेत्र होता है इस भाग में सबसे ज्यादा, जिसको हम अयनवर्ती के नाम से जानते हैं, ठीक है, तो ये वाला जो सेंटर है यहाँ पे सबसे ज्यादा क्या होता है, सूर्य ताप प्राप्त किया जाता है। अगला है अपसौर अपहेलियन की घटना कब घटित होती है? अपहेलियन और एक होता है प्रीहेलियन। ये घटना कब घटित होती है? 4 जुलाई को, 3 जनवरी को, 20 मार्च को और 23 सितंबर को। इस दिन होता क्या है, अपसौर को सूर्य और एक आपका होता है पृथ्वी। सूर्य और पृथ्वी की एक दूरी तो आपकी होगी कौन सी वाली, अधिकतम वाली होगी, और एक दूरी आपकी कैसी होगी, न्यूनतम। तो यहां पर अधिकतम दूरी की बात करेंगे और एक न्यूनतम दूरी की। तो यहां पर मान लेते हैं ये अधिकतम दूरी है। अधिकतम दूरी को ध्यान रखिएगा, यहाँ पे हम अपसौर कहते हैं। क्या कहेंगे? अपसौर कहेंगे। और न्यूनतम दूरी यानी समीप की दूरी होती है उसको हम क्या कहते हैं, उपसौर कहते हैं। अधिकतम दूरी और न्यूनतम दूरी, अधिकतम दूरी होती है लगभग 15.70 करोड़ या चौदह, पंद्रह पॉइंट इक्कीस करोड़ के आसपास होती है, और उपसौर जो होता है वो 14.70 करोड़ के किलोमीटर के आसपास होता है। दूसरा ये जो होता है ये बनता है नजदीक वाला जो समय होता है वो जनवरी में बनता है, तो ये तो बनेगा 3 जनवरी को बनेगा।
और अधिकतम वाला जो होता है ये कब बनता है? 4 जुलाई को बनता है। तो पृथ्वी का जो चक्कर लगाने का जो भाग होता है उसी आधार पर एक दिन पृथ्वी इसके बिल्कुल समीप रहती है साल में और एक दिन बहुत दूरी पर रहती है। तो दूरी के लिए अपसौर या उपसौर, तो दूरी के लिए तो आप करोगे अपसौर और न्यूनतम के लिए क्या होगा? उपसौर। यानी नजदीक का मतलब क्या होता है? उप। उप का मतलब क्या होता है? समीप या नजदीक होता है। अप का मतलब क्या होता है? दूर होता है। ठीक है, उपसौर की घटना पृथ्वी की दूरी पर होती है, अधिकतम दूरी पर, निकटतम दूरी पर, मध्य दूरी पर और समान रहती है। मैंने कहा उप का मतलब क्या होता है? समीप, और समीप का मतलब यहाँ पे क्या होगा? निकटतम। और इस दिन जो दूरी होती है वो 14.70 करोड़ होती है। किस किस के बीच में दूरी? पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी होती है वो लगभग कितनी होती है? 14.70 करोड़। वैसे एवरेज सूर्य और पृथ्वी की दूरी कितनी होती है? लगभग 14.98 करोड़ होती है, औसत तो ये होती है। परंतु आप ये भी ध्यान रखें अधिकतम और न्यूनतम 14.70 और 15.21 करोड़ इसकी क्या है अधिकतम और न्यूनतम दूरियां होंगी। क्वेश्चन संख्या 53 है, सौर कलंक सन स्पॉट का चक्कर जिससे सूर्य तप की मात्रा निर्धारित होती है, ये कितने वर्षों में होता है? जो सौर कलंक की जो हम बात कर रहे हैं, सौर कलंक कहते किसे हम, ये इसके ऊपर चर्चा करेंगे। सूर्य का कोई भाग जो होता है वो टूट जाए, सूर्य का कोई भाग टूट जाता है और ये टूट करके कहाँ चला जाता है? अंतरिक्ष में चला जाता है। ये कहाँ चला जाता है? अंतरिक्ष में चला जाता है। जिस स्थान से ये निकला है वहां कालांतर में एक ब्लैक कलर का क्या पड़ जाता है? धब्बा पड़ जाता है। यहां पर जो है ब्लैक कलर का क्या पड़ जाता है? धब्बा पड़ जाता है। और इसी को हम क्या कहते हैं? सौर कलंक कहते हैं। इसी को हम क्या कहेंगे? सौर कलंक कहेंगे। और ये जो है लगभग 11 वर्षों में क्या होता है? बनकर तैयार होता है। ये सौर कलंक जो होता है लगभग 11 वर्षों में क्या होता है मेरे भाई? बनकर क्या होता है? तैयार होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ब हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन संख्या 54, सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय दिखने वाली लालिमा का संबंध किस क्रिया से होता है? शाम के समय और सुबह के समय जो स्थितियां बनती हैं और उस समय सूर्य का जो रंग होता है बिल्कुल रेड दिखाई देता है, परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण और विसरण के कारण। तो यहाँ पर सूर्य के समय जो जिसे हम गोधूली बेला का समय भी हम कह सकते हैं, तो ये होता है सूर्य के प्रकीर्णन के कारण ऐसी स्थिति आपको देखने को मिलती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स, यानी कि प्रकीर्णन के कारण। अगला है 55, वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है सूर्य की सीधी किरणों से, पृथ्वी के पार्थिव विकिरण से, पराबैंगनी किरणों से और पृथ्वी की गति के घर्षण के द्वारा। वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है, जैसा कि मैंने आपको भी बताया था। सूर्य से हमें कितनी यूनिट मिल रही है, तो सूर्य से हमें अभी मैंने आपको बताया टोटल 100 यूनिट मिलती है। उस 100 यूनिट में से जो हमारी पृथ्वी को यहां से एनर्जी मिल रही है और एनर्जी मिलके वापस क्या होती है, लौटती भी है, मिल भी रही है और वापस क्या होती है, लौटती भी है। तो मिलना और लौटना, इस प्रक्रिया में जो पृथ्वी का सबसे ज्यादा गर्म होना होता है वो किसके द्वारा होता है, सूर्य के, पृथ्वी के पार्थिव विकिरण के द्वारा। पार्थिव विकिरण के द्वारा ऐसी स्थिति बनती है जिसमें अभी हमने पढ़ा था 35% तो होता है जिसका एल्बिडो बनता है और 65% वायुमंडल में आता है, जिसमें से इसकी कुछ यूनिट्स वापस लौटा दी जाती है, कुछ वायुमंडल में इसका क्या कर दिया जाता है, अवशोषण कर दिया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन संख्या 56 है, उष्मा बजट बताता है सौर विकिरण, अंदर और बाहर जाने वाली, अंदर आने वाली और बाहर जाने वाली रेडियोधर्मिता में संतुलन, महाद्वीपों के ऊपर तापमान वितरण, भूमि और समुद्र के ऊपर उष्मा का वितरण। ठीक है, तो यहां पर हम बात करने वाले हैं उष्मा बजट बताता है। तो उष्मा बजट बताता है पृथ्वी के और यानी कि रेडियोधर्मिता में अंदर और बाहर आने जाने वाली जो विकिरण है उसी को हम क्या कहते हैं, उष्मा का बजट जो है वो बनाते हैं। तो हम इसका राइट आंसर क्या देंगे, ब देंगे। क्वेश्चन संख्या 57 है, विकिरण ऊर्जा का वह प्रतिशत है जो किसी पृष्ठ से परावर्तित होता है वो क्या कहलाता है, एल्बिडो, सूर्य तप, सौर स्थिरांक और अपवर्तन। विकिरण ऊर्जा का वह प्रतिशत है जो किसी पृष्ठ से परावर्तित होता है वो क्या कहलाता है। तो मैंने कहा एल्बिडो जो होता है वो कितना होता है, बिना पृथ्वी के संपर्क में आए हमारा पृथ्वी का जो 100 यूनिट आता है उसमें से लगभग 6 यूनिट जो होता है वो किसके द्वारा, धूल कणों के द्वारा, और 27 यूनिट जो होता है वो बादल यानी कि मेघों के द्वारा, और लगभग 2 यूनिट जो होता है वो हिम टोपियों से क्या हो जाता है, वापस परावर्तित हो जाता है। तो 35 यूनिट पृथ्वी का क्या है, और इसमें से फिर आया कितना, 65% आता है। इसमें से केवल पृथ्वी को 51% जो होता है वो पृथ्वी को सीधा प्राप्त होता है, ध्यान रखना। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। निम्न में से किसका एल्बिडो सबसे ज्यादा होता है, ताजा बर्फ का, मेघ का, रेतीली बालू का और समुद्री जल का। याद रखिएगा जो जितना पृथ्वी से या सूर्य की उष्मा को वापस परावर्तित कर दे, लौटा दे, उसको हम क्या कहते हैं? एल्बिडो कहते हैं। तो ये एल्बिडो बिना धरातल को गर्म किए हुए वापस निकल लेता है, तो ये होता है ताजा बर्फ का। लगभग 90 से 95% उष्मा ये क्या कर देता है, वापस रिटर्न कर देता है। और ये पृथ्वी का जो ताजा बर्फ वाला भाग होता है यहाँ पर सबसे ज्यादा देखा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> निम्नतम एल्बिडो निम्नलिखित में से किसका हो सकता है? निम्नतम की बात कर रहा है, वहां उच्चतम पूछा था भी। सीसा और दर्पण का, उत्तर ध्रुव क्षेत्रों में ताजा बर्फ का, जोती गई जमीन का और घने बादल का। देखो घना बादल भी लौटाता है, उत्तरी ध्रुवी ताजा बर्फ भी इसको लौटाती है, सीसा भी वापस ऊर्जा को वापस लौटा देता है। लेकिन जोती गई जो जमीन होती है उसमें क्या होता है, जमीन का कोई ये खेत है और इस खेत में से हमने इस प्रकार से इसमें हल चलाया तो इसमें क्या होता है, जो नीचे की जमीन होती है वो बाहर निकल आती है और ऊपरी जो जमीन होती है वो थोड़ी सी क्या चली जाती है, फिट आधा फीट जो है वो नीचे चली जाती है। तो नीचे की जो नमी वाली जो मिट्टी है वो ऊपर आ जाती है, तो वो तो क्या करेगी, उसको गर्म करने के लिए अवशोषण करेगी। तो सबसे निम्नतम जो हो किसका होगा, जोती गई जमीन का होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ये होगा। अगला है, पृथ्वी का एल्बिडो मुख्यतः प्रभावित होता है मेघाच्छादन से, वायुमंडल में धूल कणों से, वायुमंडलीय परतों में परतों से और पृथ्वी के धरातल की प्रकृति से। पृथ्वी का जो एल्बिडो होता है वो मुख्यतः किससे प्रभावित होता है, यहाँ हमें देखना होगा। तो पृथ्वी का एल्बिडो मुख्यतः परावर्तित जो होता है वो पृथ्वी की धरातल की प्रकृति के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, ये पृथ्वी का जो नेचर होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन संख्या 61 है, वायुमंडल निम्नलिखित में से किसके द्वारा गर्म हो जाता है? सूर्य की सीधी किरणों से, ज्वालामुखी गतिविधियों से, जैव पदार्थ के जलने से और पृथ्वी के विकिरण से। वायुमंडल का गर्म और ठंडा होना ये जो प्रक्रिया है ये किसके द्वारा होती है? ध्यान रखिएगा, वायुमंडल का गर्म और ठंडा होना जो होता है वो पृथ्वी के विकिरण के कारण होता है। ये गर्म और ठंडा होना किस पे डिपेंड करता है? विकिरण के कारण। लेकिन अभी हमने पढ़ा था किसी ठोस वस्तु का ठोस वस्तु के माध्यम से जो होता है गर्म होना, वो क्या कहलाता है? वो चालन कहलाता है, जिसे हम संचालन कहते हैं। ठीक है, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया वायुमंडल के उष्मन हीटिंग में सबसे कम महत्व है? संवहन, संघनन की गुप्त उष्मा, संचालन और पार्थिव विकिरण। इसमें से सबसे कम जो है होती तो है, लेकिन ये सबसे कम होती है और इसकी मात्रा जो है वो कितनी होती है, ध्यान रखिएगा। संवहन भी होता है, गुप्त उष्मा इसकी कम होती है, संचालन भी होता है और पार्थिव विकिरण। तो हमें सबसे कम पूछा है, सबसे कम होता है वो किसका होता है? गुप्त उष्मन क्या होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी हो जाएगा। ओके, अगला है 63, ऊर्जा स्थानांतरण की निम्नलिखित में से कौन सी क्रियाविधि नहीं है? चालन, अभिवहन, विकिरण और अपसरण। ऊर्जा स्थानांतरण की निम्नलिखित में से कौन सी क्रियाविधि नहीं है? चालन है, अभिवहन है, विकिरण है और अपसरण है। तो यानी कि यहाँ पे क्रियाविधि कौन सी नहीं है? चालन भी है, अभिवहन भी है, विकिरण भी, अपसरण नहीं होता है। अपसरण तो धरातल पर होता है, जो सूर्य का ताप, ताप, पानी, जल, विद्युत आदि से ऐसी क्रिया होती है, किसी का क्षरण होना यानी नुकसान होना, पृथ्वी के जैसे किसी चट्टान का घिस जाना, ये क्या हो जाता है, उसमें अपसरण की प्रक्रिया है। नई हिमटोपियां न्यू गुणांक एल्बिडो होता है, आइस कैप्स का प्रत्यावर्तन कितना होता है? 90 से 95%, 25 से 30%, 80 से 90% और 20 से 30%। नई हिमटोपियों का न्यू गुणांक जो होता है वो लगभग कितना होता है? तो ध्यान रखिएगा मेरे भाई, मैंने अभी जस्ट आपको पीछे बताया था, सबसे ज्यादा जो होता है, जो ताजा बर्फ होता है उसका 90 से 95% जो होता है वो सूर्य ताप को वापस क्या कर देता है, परावर्तित कर देता है। तो ये परावर्तन का जो दर होता है वो लगभग 90 से 95% तक ये माना जाता है। ओके, सौर विकिरण का कितना प्रतिशत बादलों से टकराकर परावर्तित हो जाता है? लगभग 27%, 2%, 6% और 35%। मैंने भी आपको बताया था 35% तो इसको तो अभी रहने दो, 27% बादलों के द्वारा, 2% हिम टोपियों के द्वारा और 6% किसके द्वारा होता है, धूल कणों के द्वारा। और ये सीधा पृथ्वी को जो मिला, जिसमें पृथ्वी की संचालन या उसकी ठंडा और गर्म होने की जो प्रक्रिया है वो 35% होती है, तो उसमें सबसे ज्यादा जो होता है सौर विकिरण कितना प्रतिशत बादलों के द्वारा होता है, तो लगभग 27% जो है वो बादलों के द्वारा परावर्तित कर दिया जाता है। ये एल्बिडो के अंदर भी हमने इसको पढ़ा था। निम्नलिखित में से कौन ताप व्युत्क्रमण टेम्परेचर इन्वर्सन में योगदान नहीं करता है? दीर्घ ठंडी रातें, हिमाच्छादित सतह, शांत वायु और मेघाच्छादित आकाश। निम्न में से कौन ताप व्युत्क्रमण जो होता है उसमें ये सहायता नहीं करता है? तो देखिएगा, व्युत्क्रमण का मतलब होता है ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ना, ऊंचाई के साथ ताप क्या होता है, बढ़ता है। ठीक है, तो इसके लिए कौन सी स्थिति ऐसी होती है जो ताप को बढ़ाने में योगदान नहीं देती है? दीर्घ ठंडी रातें तो देती हैं, हिमाच्छादित सतह के बारे में देखना पड़ेगा, शांत वायु भी देती है, हिमाच्छादित आकाश या मेघाच्छादित आकाश ये नहीं देगा, क्योंकि इसके लिए मेघ जो होता है यानी कि आकाश जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, बिल्कुल खुला होना चाहिए। अगर आकाश खुला है तो बनेगा, अगर मेघ आ रखे हैं तो फिर ये नहीं बनेगा। तो इसमें ध्यान रखना नहीं पूछा है तो मेघाच्छादित जो आकाश होता है वो नहीं होगा। ओके, क्वेश्चन संख्या अगला है 67, ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में वृद्धि को वृद्धि क्या कहलाती है? Lapse rate, adiabatic lapse rate, ताप व्युत्क्रमण और सामान्य ह्रास दर। तो जब यहां पर हम पढ़ रहे हैं, मैंने आपको आपको पिछले वाले प्रश्न में बताया कि जब ऊंचाई में हम चल रहे हैं, ऊंचाई की तरफ भी बढ़ रहे हैं और प्लस में टेम्परेचर भी इंक्रीमेंट हो रहा है, तो उस कंडीशन को हम कहते हैं ताप व्युत्क्रमणता के नाम से हम इसको जानते हैं। ठीक है, इसको हम ताप ये व्युत्क्रमणता के नाम से हम इसको क्या करते हैं, जानते हैं। ताप व्युत्क्रमणता के नाम से हम इसको जानते हैं। ऊंचाई के साथ तापमान क्या होता है, बढ़ता है। तापमान की संपर्कीय विलोमता उत्पन्न होती है जब पवन की गति तीव्र हो, विकिरण की गति मंद हो, वायु शांत हो और ओजोन परत पर संघनन हो। तो तापमान की संपर्कीय विलोमता उत्पन्न होती है जब पवन की गति क्या होती है, तीव्र होती है, तब स्थिति में ये संपर्कीय, यानी कि संपर्क का मतलब होता है एक चीज दूसरे के संपर्क में आएगी तो इसमें गति क्या होती है, उत्पन्न होती है। मंद जो होगी वो भी नहीं करेगी, शांत होगी वो नहीं होगी, ओजोन परत पर संघनन होगा, ऐसी तो स्थितियां नहीं बनती हैं। तो यहाँ पे देखेंगे आप लोग इसका ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला है क्वेश्चन संख्या 68, 69, भूतलीय ताप व्युत्क्रम निम्नलिखित में से संबंधित है। ऊंचाई बढ़ने के साथ ताप का बढ़ना, ऊंचाई बढ़ने के साथ ताप का घट जाना, ऊंचाई घटने के साथ में ताप का घट जाना, ऊंचाई घटने के साथ में ताप का बढ़ जाना। तो ताप ये उत्क्रमण जो होता है, मैंने भी आपको बताया, हाइट के साथ में टेम्परेचर भी क्या होगा, प्लस होगा, यानी कि आपकी हाइट जो बढ़ेगी, ऊंचाई बढ़ेगी, तो टेम्परेचर में भी क्या होगा, इंक्रीमेंट होगा। तो राइट आंसर क्या होगा, ए होगा। ऊंचाई के साथ में तापमान भी क्या होता है, बढ़ता है। ओके, अगला है 70, निम्नलिखित में से मौसमी दशाओं में से किसमें नकारात्मक तापमान ह्रास घटित होता है? तापमान की पृष्ठ विलोमता, तापमान का रुदोष्म परिवर्तन, तापमान का समतापीय परिवर्तन और तापमान की अभिवहनीय विलोमता। निम्नलिखित मौसमी दशाओं में किसमें नकारात्मक तापमान ह्रास घटित होता है? देखिएगा, नकारात्मक पूछा है तो एक तो पॉजिटिव है तापमान की पृष्ठीय विलोमता, दूसरा है तापमान का रुदोष्म परिवर्तन, तीसरा है तापमान का समतापीय परिवर्तन और एक है तापमान का अभिवहनीय विलोम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। ठीक है, तो आज की क्लास का हम यहाँ पे समापन करेंगे। कैसी रही क्लास कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत। क्लास की पीडीएफ लेने के लिए आप लोग हमारा जो Telegram Channel है BAGDI SIR RES को आप ज्वाइन करेंगे और यहाँ से क्लास की पीडीएफ, आज जो है ये क्लास की पीडीएफ आपको विद आंसर मिलने वाली है। ठीक है, और अभी तक आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो ये भी करना नहीं भूले। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।